Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बात करेंगे rectification of errors under part second with four different type of practical problems. जो rectification होगा अकाउंटिंग errors में वो Suspense account के साथ भी होगा, उसके बिना भी होगा। एक ही वीडियो में हम चार टाइप की न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो में स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं ताकि आज के कॉन्सेप्ट को हम क्लियर कर सकें। हर बार मैं एक अलर्ट सभी को देता हूं कि complete वीडियो देखें, फुल स्क्रीन करके देखें अपने डिवाइस की और ईयरफोन यूज करें, तभी आपको complete कंटेंट मिलेगा और सबसे आसान रास्ता है ये कंटेंट को ग्रैब का। अकाउंटिंग एरर क्या है, आज के कॉन्सेप्ट में बढ़ते हैं। Accounting errors are mistakes that occur due to inaccurate processing of accounting data. Errors can also be due to the misinterpretation of facts, overwriting of facts और wrong application of accounting principles. आपको एक बात बता दूं मैं कि अकाउंटिंग एरर से रिलेटेड ऑलरेडी वीडियोस हैं, मैं उसके बारे में भी आगे बात करता हूं कौन-कौन सी वीडियोस हैं। फिर भी हम ब्रीफ में देखते हैं। अकाउंटिंग errors मीन्स हमारे जो लेखागत गलतियां हैं, ऐसी गलतियां हैं जो हमारी इनएक्यूरेट गलत प्रोसेसिंग की वजह से हो अकाउंटिंग डाटा में। वो कहीं मिस इंटरप्रिटेशन भी हो सकता है, किसी फैक्ट की ओवरराइटिंग भी हो सकती है, हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल को गलत भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस कारण जो हमारा अकाउंटिंग रिकॉर्ड है उसमें बहुत सी मिस्टेक्स होने की संभावना बनी रहती है। उन सभी मिस्टेक्स को ही हम अकाउंटिंग एरर कहते हैं। Types of errors हमें पता है दो इसके रूप हैं। One is the error of omission, error of commission. Error of omission जो भूलने की गलतियां हैं, complete error and partial error, पूर्ण रूप से गलती और आधी अधूरी गलती। एरर ऑफ कमीशन चार टाइप की हैं, errors of principle, errors of posting, compensating error and error of casting. आप सोच रहे हो इतनी जल्दी क्यों बोल रहा हूं मैं। स्टूडेंट्स एक बात बता दूं, यहां मैंने नीचे लिखा हुआ है A forty two and A twenty seven, ये दोनों वीडियो मैंने पी का मतलब पंजाबी और हिंदी में, दोनों वीडियो हिंदी और पंजाबी में ऑलरेडी इस चैनल पर है, जहां पर डिटेल में आपको मिलेगा इन errors के बारे में। और साथ में जो rectification का जो फर्स्ट पार्ट है, ये जो वीडियो 43 नंबर है, इससे ठीक पहले 42 नंबर वीडियो जो अकाउंट्स में है उसको देखें, जो rectification of errors का बेसिक है उसमें से आपको समझ लगेगा। उसको देखना बहुत जरूरी है अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। अब अब गलतियां तो होगी, उनको rectify भी करना है, ठीक करना है, ये तो बहुत जरूरी है। Rectification के रिगार्डिंग आपको पता होना चाहिए there are can be three stages. सबसे पहले rectification before the preparation of trial balance, ये फर्स्ट स्टेज में हम बात करेंगे। सेकंड स्टेज होती है after preparation of trial balance, अगर trial balance बनाने के बाद गलतियां मिले।
बट बिफोर फाइनल अकाउंट। और जो थर्ड स्टेज होती है वो आफ्टर फाइनल अकाउंट्स, अगर उसको बनाने के बाद गलतियाँ मिलती हैं बुक्स ऑफ अकाउंट में, तो वो थर्ड स्टेज की errors कहलाती हैं। Rectification Of Errors की फर्स्ट और सेकंड स्टेज की बात कर रहे हैं हम। Rectification before the preparation of trial balance, ये दो तरह की है। जब trial balance अभी बना नहीं और हमें गलतियाँ मिल गई तो हम उनको ठीक करने के लिए उनके ये दोनों रूप हैं उसको समझते हैं। सबसे पहले है वन साइडेड errors. अगर कोई ऐसी गलती हुई है कि हमें किसी एक अकाउंट में गलती मिली है, किसी दूसरे अकाउंट में गलती नहीं हुई, that type of errors are known as one sided error. तो उसको ठीक करने का एक ही ढंग है, अभी रेक्टिफिकेशन कैसे करेंगे उसकी। Rectify का मतलब होता है सुधार करना। कैसे सुधारेंगे? उस अकाउंट में जो गलती हुई है उसी अकाउंट में हम पोस्टिंग कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको बताता हूँ, sale book was cast rupees one thousand in place of fifteen hundred. Sale book का मतलब सेल अकाउंट, क्योंकि सेल बुक का जो टोटल है वो सेल्स अकाउंट में जाता है। सेल्स बुक का जो कास्टिंग का मतलब है टोटल की गलती हो गई। वन थाउजेंड कर दिया हमने कास्टिंग उसकी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की जगह फाइव हंड्रेड कम किया। सेल क्रेडिट होती है तो सेल अकाउंट को फाइव हंड्रेड के साथ और क्रेडिट कर देंगे। अब by sundry debtors error in casting five hundred। इस ढंग से अगर वन साइडेड एरर है, किसी एक अकाउंट के एक तरफ ही गलती है, डेबिट या क्रेडिट करने से ठीक होती है, तो और वो गलती हमें trial balance बनाने से पहले मिली हो, ये तब की बात है, तो उस अकाउंट को हम ऐसे ठीक कर लेंगे। क्लियर? तो आगे बात करते हैं टू साइडेड एरर। ये ध्यान रखना स्टूडेंट्स, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए हमें तीन स्टेप चाहिए। सबसे पहले write correct entry that should be, रफली एक करेक्ट एंट्री लिख लो जो होनी चाहिए, रफली लिख लो ट्रांजैक्शन को पढ़कर कि ये एंट्री होनी चाहिए थी। राइट रॉन्ग एंट्री, फिर वो एंट्री लिखो जो बुक्स ऑफ अकाउंट में हमने गलत एंट्री कर दी है। Pass rectifying entry to cancel the effect of error, फिर वो रेक्टिफाइड एंट्री पास करो, सुधार की हुई ऐसी एंट्री कि जिससे जो हमने गलती किया उसका इफेक्ट ठीक किया जा सके। बुक्स ऑफ अकाउंट में हम कटिंग नहीं कर सकते, कटिंग मींस फ्रॉड, उसका इफेक्ट ठीक करते हैं। कोई अकाउंट हमने मान लो डेबिट कर दिया तो इफेक्ट कैसे ठीक होगा? क्रेडिट कर दो उतने अमाउंट से। क्लियर? ऐसी कुछ गलतियाँ हो, मतलब हम कटिंग नहीं कर सकते, उस इफेक्ट को ठीक करने के लिए एक जर्नल एंट्री पास आउट कर दो। कोई अकाउंट कम हो रहा है या ज्यादा वो कर दो, डेबिट हो रहा है या क्रेडिट, तो टू साइडेड एरर ऐसे ठीक हो जाएँगी। बट इसमें ध्यान रखो कि दो साइड इफेक्ट पड़ रहा है, डेबिट और क्रेडिट। कैसे? एग्जांपल देखते हैं। Let purchase of two thousand from Mahinder entered in day book as two hundred. Day book का मतलब परचेज बुक। महेंद्र से टू थाउजेंड की क्रेडिट परचेज की है, टू हंड्रेड लिख दी।
क्लियर? ये गलती हो गई, कैसे होगी आगे बढ़ते हैं हम इसके बारे में। Yes, correct entry should be, मैंने कहा तीन तरह हमें स्टेप लेना पड़ेगा। पहले जो होनी चाहिए थी एंट्री वो ये होनी चाहिए थी, purchases account debit to Mahendra's account. मुझे लगता है इस लेवल तक आपको आ गई होंगी ऐसी जर्नल एंट्रीज पास आउट करनी। अगर ये नहीं आती तो पहले जर्नल एंट्रीज का सीखना बड़ा जरूरी है, उससे रिलेटेड भी वीडियोस मेरे चैनल पर है। Purchases account debit to Mahendra, ये होनी चाहिए थी 2000 की, बट रॉन्ग एंट्री क्या की उसने, purchases account debit to Mahendra's account 200 200, entry ठीक है, अमाउंट गलत डाल दिया अभी, बट डाला दोनों तरफ है, डेबिट भी क्रेडिट भी, ये टू साइडेड एरर है। तो हम दोनों अकाउंट को अब ठीक करेंगे। ध्यान से सोचो, परचेज अकाउंट डेबिट करना चाहिए था 2000 के साथ, डेबिट किया 200 के साथ, हम 1800 के साथ और डेबिट कर देंगे। महेंद्र का अकाउंट 2000 के साथ क्रेडिट होना चाहिए था, किया 200 के साथ क्रेडिट, तो हम 1800 के साथ इसको और क्रेडिट कर देंगे। रेक्टिफाइड एंट्री क्या होगी, purchases account debit to Mahendra's account. Exam में हमें ये एंट्री डाल के आनी है, ये आपकी समझ के लिए आप ये रफ काम के रूप में, एक्स्ट्रा वर्क के रूप में साथ में लिख सकते हो सॉल्व करने के लिए क्वेश्चन को। हमें सिर्फ रेक्टिफाइड एंट्रीज डालनी होती है, ये वाली जो मैंने डाली है, ये टू साइडेड एरर है। Rectification of error second stage की बात करते हैं स्टूडेंट्स। अब हम सेकंड स्टेज वो स्टेज है जब rectification after preparation of trial balance before final account, जब बुक्स ऑफ अकाउंट में trial balance बनाने के बाद गलतियां मिलें पर फाइनल अकाउंट अभी नहीं बने। आपको मैं बता दूं इस केस में भी वही दो केस हैं, one sided error and two sided error. One sided error में गलतियों को ठीक करने के लिए Suspense account यूज किया जाता है, ध्यान रखना, with use of suspense account. दो तरह की आइटम्स Suspense account के साथ रेक्टिफाइड की जाती हैं टू पोस्ट डाउटफुल आइटम्स। जिन आइटम्स के बारे में डाउट है मन में, उसका कोई एक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, मन में शंका है, to balance our disagree trial balance, trial balance को अगर नहीं मिल रहा उसको बैलेंस करने के लिए Suspense account का यूज किया जाता है। मैंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात लिखी है नीचे, ध्यान से देखो, इसी चैनल पर ए थर्टी नाइन वीडियो देखें जिसमें मैंने Suspense account के बारे में बड़ा डिटेल में बताया कि Suspense account क्या होता है। फिर भी ब्रीफली बता दूं, trial balance में सारे लेजर अकाउंट की पोस्टिंग करते हैं Dear students, और नीचे आके उसका बैलेंस मैथमेटिकल एक्यूरेसी चेक करने के लिए मिलना चाहिए दोनों तरफ का टोटल डेबिट बैलेंस का और क्रेडिट बैलेंस का। लेकिन अगर नहीं मिलता, फाइनल डेट है, हमें फाइनल अकाउंट भी बनाने हैं, तो बुक्स ऑफ अकाउंट को क्लोज करने के लिए जिस तरफ भी डिफरेंस ज्यादा होता है वहां Suspense account दूसरी तरफ लिख के दोनों तरफ का बैलेंस मैच कर दिया जाता है, मिला दिया जाता है। बाद में जो अकाउंटेंट है भाई वो गलतियां ढूंढता है और Suspense account एंड में जीरो आना चाहिए। जब तक नहीं आता तब तक नेक्स्ट टू नेक्स्ट ईयर वो आगे कैरी फॉरवर्ड होता रहता है Suspense account का बैलेंस। अब बात करते हैं इस प्रकार की गलतियों को ठीक करने की जो trial balance बनाने के बाद मिल रही हैं, जबकि हम Suspense account वहां डाल चुके हैं।
कैसे? एक ऐसी गलतियाँ भी देखने मिल सकती हैं जिसको मैंने कहा to post doubtful items. Doubtful items के लिए भी Suspense account यूज हो जाता है। जैसे let a businessman gets cash 3000 but forgets who sent the money. Businessman को 3000 कैश मिला, ट्रांजैक्शन तो लिखने लगा पर ये भूल गया किसने दिया था पैसे। तो उसने क्या किया, cash account debit to suspense account, वो 3000 Suspense account में डाल दिए। जिस दिन वो कंसर्न व्यक्ति से पैसे मांगे जाएँगे, जो उस व्यक्ति के साथ अकाउंट मैच किया जाएगा तो पता चल जाएगा ये 3000 वही है, तब तक ये Suspense account रहेगा। जब पता चल जाएगा उस व्यक्ति का नाम तो उस व्यक्ति के नाम को क्रेडिट कर देंगे, Suspense account डेबिट हो जाएगा। ऐसे बिजनेस में चलता है। ये डाउटफुल आइटम्स के लिए भी Suspense account को यूज करते हैं वन साइडेड एरर में। तो आगे बढ़ते हैं students. In case of two sided error, two sided errors क्या होती हैं? जब दोनों तरफ इफेक्ट पड़ रहा है, ये सेम पोजीशन है इसकी, वही तीन step, correct entry that should be वो लिख लो, right wrong entry that has been pass जो गलत लिख ली, पास रेक्टिफाइंग एंट्री उसके इफेक्ट को ठीक करने के लिए Rectify कर लो उसको। ये मैंने आपको पहले भी बता दिया, ये फर्स्ट स्टेज में भी सेम प्रोसीजर था, सेकंड स्टेज में भी यही प्रोसीजर है अगर टू साइडेड गलतियाँ हैं तो। स्टूडेंट्स आगे देखते हैं अब इसके Rectify the following errors. आज की फर्स्ट प्रॉब्लम, मैंने बोला आज की वीडियो में चार टाइप की प्रॉब्लम्स करेंगे, ध्यान से आप पूरा ध्यान इधर। Credit sale to Husan rupees five thousand were not recorded. Husan को क्रेडिट सेल की रिकॉर्ड नहीं की तो गलती कैसे ठीक होगी, भी रिकॉर्ड कर दो। Yes, Husan's account debit to sales account, being credit sale to Husan were omitted to be recorded, now recorded या now rectified. Husan को क्रेडिट सेल की ओमिटेड मींस भूल गए रिकॉर्ड करना, अब रिकॉर्ड कर दिया, अब गलती का सुधार कर लिया, जो नॉर्मल एंट्री होनी चाहिए थी वो डाल देंगे। सेकंड, क्योंकि भूल ही गया वो करनी, अब कर देंगे। Credit purchase from Naina rupees eight thousand were not recorded, ये भी सेम है। अब नैना से क्रेडिट परचेज की है, purchase account debit to Naina, entry डाल दो क्योंकि उसने नहीं रिकॉर्ड की थी, अब हमने रिकॉर्ड कर दी, सेम प्रोसीजर। एक बात मैं बार बार कह रहा हूं, इससे पहले की वीडियो जरूर देखें 42 नंबर, उसमें मैंने ये बेसिक सारा समझाया हुआ है कि नरेशन कैसे लिखते हैं, ये सारा प्लीज देखें ताकि हम रेक्टिफिकेशन का बेसिक थ्योरेटिकल पहलू को प्रॉपरली जान सकें। Goods return to Priya rupees twelve thousand were not recorded. ये सारी जो प्रॉब्लम है इससे है कि जब हम रिकॉर्ड करना ही भूल गए तो सीधा जवाब मैं बता दूँ, किसी भी प्रॉब्लम में अगर ऐसी ट्रांजैक्शन आती है तो उसको रिकॉर्ड कर दो, मतलब कि जर्नल एंट्री डालनी है हमने जो रह गई। Priya account debit to purchase return, Priya receiver है, purchase return means goods business से बाहर जा रही हैं, what goes out credit, purchase return क्या होता है credit. Goods return from Rashi rupees ten thousand were not recorded, Rashi से हमें वस्तुएँ मिली उसको सेल की होगी तो सेल रिटर्न, सेल क्रेडिट होता है, सेल रिटर्न डेबिट क्योंकि गुड्स वापस आ रही हैं, what comes in debit. Sales return account debit to Rashi, Rashi is the giver, giver के अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, सेल रिटर्न की यही एंट्री होती है। ये चारों की चारों एंट्रीज वो हैं स्टूडेंट्स जो वो करना भूल गया, अब हमने कर दी। सिंपल जर्नल एंट्री है ये। Question number second, rectify the following errors. अब गलतियाँ हैं उनको सुधारें, वो भूलने वाली थी। Credit sale to Mridula rupees five thousand were recorded five hundred, ऐसी ये चार हैं, हम इनको Rectify करेंगे, साथ साथ मैं ट्रांजैक्शन वहाँ लिखूँगा भी, पढ़ने में आसानी होगी, साथ ही हम सॉल्व करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, इसका सोल्यूशन कैसे होगा। पहली क्या थी, credit sale to Mridula rupees five thousand were recorded as five hundred. Mridula को फाइव थाउजेंड की सेल की, एंट्री होनी चाहिए थी Mridula account debit to sale five thousand, but record five hundred की कर दी, एंट्री क्या कर दी, गलत entry, Mridula account debit to sale, entry तो की बट फाइव हंड्रेड की। ध्यान से देखो, मृदुला का अकाउंट फाइव थाउजेंड से डेबिट होना चाहिए था, किया फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड से, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से कम डेबिट किया, तो हम करेक्शन कैसे करेंगे, मृदुला अकाउंट को फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के साथ डेबिट कर देंगे, जो कम हुआ था अब फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के साथ कर देंगे डेबिट। इसी तरह से सेल फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से कम क्रेडिट हुई है, क्योंकि फाइव हंड्रेड की एंट्री कर दी है, फाइव थाउजेंड की सेल को भी five thousand four five, four thousand five hundred के साथ क्रेडिट कर दी। नरेशन क्या बन गई, being credit sale to Mridula were recorded as five hundred instead of five thousand, now rectified. Now rectified word लिख दो, इसका मतलब गलती सुधार ली है, समझ लगा अभी। सेकंड एंट्री क्या आती क्वेश्चन में वो देखते हैं अब। Credit purchase from Naveen rupees eight thousand were recorded as eight hundred. अब मैं आपको दो एंट्रीज नहीं डाल के दूँगा कि होनी क्या चाहिए थी, गलत क्या लिख दी और ठीक क्या है, हम ठीक करके लिखेंगे, रेक्टिफाइड एंट्रीज लिखेंगे, आप ध्यान रखना। मैं समझ रहा हूं आपको बात समझ आ गई होगी। जैसे मैं बताता हूं, क्रेडिट परचेज की नवीन से, एंट्री क्या होनी चाहिए थी, purchase account debit to Naveen eight thousand, purchase debit Naveen credit but eight thousand के साथ, पर उसने एट हंड्रेड के साथ किया, दोनों अकाउंट सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड के साथ कम किए, तो अब हम कर देंगे purchase account debit to Naveen account, purchase को सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड के साथ डेबिट कर देंगे, नवीन को क्रेडिट कर देंगे सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड के साथ, क्योंकि ये कम हुआ था अमाउंट, उतना हमने कर दिया। क्लियर? तो आगे बढ़े students. Goods return to Prince rupees twelve thousand were recorded as twelve hundred. अब प्रिंस को गुड्स वापस की, एंट्री तो होनी चाहिए थी Prince account debit to purchase return, की उसने एंट्री, पर किया क्या, अमाउंट कम लिख दिया भाई, बारह हजार की रिटर्न की थी, बारह सौ लिख दी, टेन थाउजेंड एट हंड्रेड कम की है, तो अब और कर देंगे टेन थाउजेंड एट हंड्रेड की एंट्री एक तरह से, क्योंकि कम लिखी है। Prince's account debit to purchase return ten thousand eight hundred, ten thousand eight hundred. समझ लगा? तो आगे बढ़ते हैं।
Fourth entry, goods return from Aman ten thousand were recorded as one thousand. Aman ने हमें गुड्स वापस की बट टेन थाउजेंड की वन थाउजेंड लिख दी। भाई टेन थाउजेंड की की थी तो टेन थाउजेंड लिखनी चाहिए थी, वन थाउजेंड लिखी है, इसका मतलब नाइन थाउजेंड कम एंट्री की है नाइन थाउजेंड की सेल्स रिटर्न की। सेल्स रिटर्न की एंट्री क्या होती है? Sales return account debit to Aman, तो हम नाइन थाउजेंड की और एंट्री डाल देंगे, sales return account debit nine thousand, Aman's account nine thousand. ये रेक्टिफिकेशन होगी इस तरह से। क्लियर? इस तरह से चारों एंट्रीज को जब हम रेक्टिफाइड करेंगे कंबाइंड रूप में, उसका सोल्यूशन हमें इस तरह से दिखेगा जो मैंने अभी आपको क्वेश्चन कराया। जर्नल बना के ऐसे सारी रेक्टिफाइड एंट्रीज डालनी है, हमने सिर्फ रेक्टिफाइड डालनी है, that should be and wrong entries उनको नहीं लिखना यहाँ पर, वो हमें रफली साइड में नोट बना के लिख सकते हो खुद की सुविधा के लिए। तो स्टूडेंट्स थर्ड प्रॉब्लम आज की, ध्यान से आओ। Trial balance of Messrs Shinde enterprise did not agree. Trial balance मिला नहीं, it puts the difference to the suspense account, जो डिफरेंस था वो Suspense account में लिख दिया जो भी था। Rectify the following errors, prepare suspense account to ascertain the original difference of trial balance. उसने कहा कि रेक्टिफिकेशन करो पहले तो ये सारी, फिर Suspense account की पोस्टिंग करो और फिर बताओ कि trial balance में डिफरेंस कितना था। आपको बता दूं, अगर हमें Suspense account का बैलेंस प्रॉब्लम में नहीं दिया हुआ, तब वो हम जब Suspense account बनाएंगे जो डिफरेंस आएगा वही Suspense account का बैलेंस होता है जो उसे trial balance में लिखना पड़ता है उसको मैच करने के लिए। तो हम पहले सारी करेक्शंस करेंगे, रेक्टिफाइड एंट्री करने के बाद Suspense account बनाएंगे, फिर उसका बैलेंस आएगा, बट ये वो बैलेंस होगा जो trial balance में उसे लिखना पड़ा था, यही उसने पूछा है। लिखा हुआ है ना, देखो, prepare suspense account to ascertain the original difference in the trial balance, जो trial balance, trial balance में एक्चुअल डिफरेंस पड़ा उसको पता करो। तो ये सारी ट्रांजैक्शन है चार, हम इनको साथ साथ पढ़ेंगे भी आगे और करते चले जाएंगे। सबसे पहली क्या है, amount paid for the installation of machinery rupees ten thousand was posted to repair and maintenance account. ध्यान से समझो इसको आराम से। मशीनरी को इंस्टॉल करने के लिए या किसी भी फिक्स एसेट को इंस्टॉल करने के लिए अगर खर्चा होता है, उस एसेट का हिस्सा होता है। एंट्री होनी चाहिए थी machinery account debit to cash. Machinery account को उसको लिखना चाहिए था, उसने नहीं लिखा, उसकी जगह उसने रिपेयर एंड मेंटेनेंस अकाउंट में लिख दिया। डेबिट तो होना चाहिए था मशीनरी अकाउंट, डेबिट किसको कर दिया, इसका मतलब रिपेयर एंड मेंटेनेंस अकाउंट को। ठीक कैसे होगा अभी? जो होना चाहिए था वो वैसा कर दो, जो गलत किया उसको रिवर्स कर दो। अगर डेबिट किया तो क्रेडिट कर दो, क्रेडिट किया तो डेबिट कर दो। उसने रिपेयर एंड मेंटेनेंस अकाउंट को डेबिट किया तो हम उसको क्या कर देंगे, क्रेडिट। और मशीनरी अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, मशीनरी अकाउंट को डेबिट कर देंगे।
इस ढंग से ये रेक्टिफिकेशन होगी। समझ लगी मेरी बात? एक्चुअल एंट्री होनी चाहिए थी machinery account debit to cash, उसने क्या कर दी, repair and maintenance account debit to cash. Cash के बारे में साइलेंट है, जिस अकाउंट के बारे में साइलेंट होता है इसका मतलब साफ है कि वो सही किया। तो मशीनरी डेबिट होना चाहिए था, हमने मशीनरी डेबिट कर दी, रिपेयर एंड मेंटेनेंस गलत क्रेडिट किया तो उसको डेबिट किया था, उसको अब क्रेडिट कर देंगे। Second, total of purchase book rupees fifty thousand was posted to the ledger, was not posted to the ledger. ध्यान से, परचेज बुक का जो टोटल था ना अभी फिफ्टी थाउजेंड, वो लेजर में पोस्टिंग नहीं की। परचेज बुक का टोटल परचेज अकाउंट के लेजर में जाता है, उसमें डेबिट होना चाहिए था, नहीं किया, तो अब कर देंगे परचेज अकाउंट डेबिट। क्लियर। दूसरा इफेक्ट किस पर डालें भाई, trial balance बन चुका है, वो जाएगा Suspense account को, टू Suspense account, क्योंकि दूसरा कोई, कोई अकाउंट इफेक्टेड है ही नहीं। जो दूसरा अकाउंट मींस जो डेबिट है क्रेडिट नहीं है, या क्रेडिट है तो डेबिट नहीं है, तो वो Suspense account को डाल देना, ध्यान रखना। टू Suspense account फिफ्टी थाउजेंड, इसको क्रेडिट कर दिया हमने Suspense account को। Third one, goods return to John rupees three thousand were recorded in sales book. अब ध्यान से सोचो भी, हमने जॉन को थ्री थाउजेंड की गुड्स वापस की, गुड्स रिटर्न टू जॉन उससे परचेज की होंगी, परचेज रिटर्न बुक में आनी चाहिए थी, लिख किसमें दी, सेल बुक में। सेल बुक क्रेडिट होती है, गलत लिखी है, अब उसको ठीक कैसे करेंगे, सेल बुक को डेबिट कर देंगे, sales account debit, sale book का मतलब सेल्स अकाउंट। इसी तरह से परचेज रिटर्न क्रेडिट होनी चाहिए थी तो हम उसको क्रेडिट कर देंगे, टू परचेज रिटर्न अकाउंट। तो एंट्री क्या बन गई, sales account debit to purchase return, ये रेक्टिफाइड एंट्रीज होगी। Fourth one, salary paid to Ram six thousand was debited to his personal account. ध्यान से, जब भी कोई एक्सपेंसेस होता है तो उसमें पर्सनल अकाउंट कभी भी इफेक्ट नहीं करता, उस एक्सपेंसेस का अकाउंट ही डेबिट होता है। जो भी कोई खर्चा है, चाहे वो रेंट है, सैलरी है, वेजेस है। सैलरी पे की एंट्री होनी चाहिए थी सैलरी अकाउंट डेबिट, पर उसने क्या किया, राम के अकाउंट को डेबिट कर दिया, debited to his personal account, जाके राम के अकाउंट को इस क्वेश्चन में उसने लिख दिया अभी उठाकर। अब राम गलत डेबिट कर दिया, राम को क्रेडिट कर दो। डेबिट होना क्या चाहिए था, सैलरी अकाउंट, सैलरी अकाउंट को डेबिट कर दो, salary account debit to Ram's account. Narration being rectification of wrong debit to personal account of an employee, ऐसे भी लिख सकते हैं, being salary pay to Ram six thousand was wrongly debited to his personal account, now rectified. कुछ भी लिख सकते हो, सेंस सेम रहनी चाहिए। Depreciation written off on furniture rupees five hundred was not posted to furniture account. अब डेप्रिसिएशन फर्नीचर पर राइट ऑफ की, फर्नीचर की वैल्यू डीवैल्यूड होगी, कम होगी, डेप्रिसिएशन लिखी, तो एंट्री पता क्या होती है स्टूडेंट्स, जब डेप्रिसिएशन होती है, depreciation account debit to furniture, furniture कम हो जाता है। पर क्या किया इसने, डेप्रिसिएशन के बारे में तो साइलेंट है, लेकिन फर्नीचर अकाउंट में पोस्ट नहीं किया तो कर देगा, फर्नीचर क्रेडिट होना चाहिए था, फर्नीचर अकाउंट डेबिट। डेप्रिसिएशन के बारे में साइलेंट है, इसका मतलब उसमें उसने पोस्टिंग कर दी होगी, सिर्फ फर्नीचर अकाउंट में नहीं की। पोस्टिंग का मतलब होता है लेजर पोस्टिंग। तो डेबिट किसको करें भी, Suspense account को, suspense account debit to furniture account. अगर कोई एक साइड का अकाउंट नहीं है, Suspense account यूज हो रहा है, तो Suspense account ही डेबिट या क्रेडिट होता है। जो भी डेबिट या क्रेडिट साइड से कोई अकाउंट मिसिंग हो, क्योंकि मिसिंग का मतलब क्या होता है, एक ही अकाउंट को इफेक्ट कर रहा है, सिर्फ फर्नीचर अकाउंट को, वो क्रेडिट कर दिया हमने, समझ लगा, उसने पोस्ट नहीं किया था, हमने कर दिया, तो दूसरा इफेक्ट Suspense पे बढ़ गया। इस तरह से हमने रेक्टिफाइड एंट्रीज तो कर दी। अब इन सभी एंट्रीज में आपने देखा होगा कि सिर्फ दो ही अकाउंट है, दो ही ट्रांजैक्शन थी जिसमें Suspense account यूज किया था, purchase to suspense, suspense to furniture. समझ लगा? आप पीछे जाके दोबारा देख सकते हो, थोड़ा सा वीडियो में बैक जाए, देखिए सिर्फ दो ही एंट्री थी। अब हमने Suspense account बनाना है। ध्यान से देखो, purchase account debit to suspense, suspense account credit हुआ है तो क्रेडिट साइड में सेकंड एंट्री का आ गया बाय परचेज 50,000। फिफ्थ एंट्री में फिर Suspense आया था, suspense account debit to furniture, to furniture account 500। Exam में हमने जब ऐसा क्वेश्चन हो तो स्टार्टिंग में यहाँ भी एक लाइन छोड़ देनी है, यहाँ भी छोड़ देनी है, क्योंकि हमें नहीं पता डिफरेंस कौन सा आएगा। अब ध्यान से देखो, अब हमें साफ दिख रहा है 50,000 यहाँ आ गया, यहाँ 500 है, तो डिफरेंस कितना आ गया 49,500। ये डिफरेंस कहाँ से है, difference as per trial balance. ये trial balance में इतना डिफरेंस था भी जो उसने Suspense account में डाला होगा। अब दोनों ट्रांजैक्शन की तो इसका बैलेंस अपने आप कितना बन गया, जीरो। ध्यान से सोच के देखो, अगर हमें शुरू में पता होता तो इसमें अब कोई बैलेंस नहीं बचना था, क्योंकि Suspense account का बैलेंस हमें पता नहीं था इस क्वेश्चन में। क्लियर होगी मेरी बात? Important about balance as excess debit और excess credit in trial balance. ये जो मैंने लिखा है इसका मतलब समझो ध्यान से। trial balance में जब न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है वहां लिखा होता है कि trial balance बनाया, उसमें एक्सेस डेबिट आया 10,000 या जितना भी अमाउंट, या एक्सेस क्रेडिट आया। तो बैलेंस के डेबिट का एक्सेस आने का मतलब होता है हमें Suspense account क्रेडिट साइड में डालना पड़ेगा ताकि दोनों तरफ का बैलेंस trial balance का मिल सके। और अगर क्रेडिट एक्सेस आता है तो हमें Suspense account का बैलेंस डेबिट साइड में डालना पड़ेगा। अब ध्यान रखना, उस बैलेंस के सस्पे-, उस बैलेंस को हम क्या कहेंगे कि Suspense account कौन से बैलेंस वाला है। तो सीधी बात है स्टूडेंट्स, अगर Suspense Account हमें डेबिट साइड में trial balance में डालना पड़ा है एक्सेस क्रेडिट की वजह से, तो वो डेबिट Suspense Account बैलेंस होता है। अगर क्रेडिट साइड में हमें लिखना पड़ा Suspense Account बैलेंस डाल के डेबिट एक्सेस के कारण, तो वो क्रेडिट बैलेंस होता है Suspense Account का। ये ध्यान रखना, जिस साइड भी लिखना पड़ा Suspense Account का बैलेंस, उसका बैलेंस वही डेबिट या क्रेडिट कहलाता है। This is what I have said here in this slide, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आगे क्वेश्चन इसी से related. Trial balance of Anant Ram did not agree. Trial balance मिला नहीं, shows an excess credit. Excess credit था 16,000 का। सोचो trial balance में 16,000 एक्सेस क्रेडिट है तो डेबिट साइड में 16,000 लिखने पड़ेंगे तभी बैलेंस मिलेगा। तो trial balance, तो Suspense Account का बैलेंस क्या हो गया, डेबिट हो गया 16,000। ध्यान रखना आप। He put the difference to suspense account, उसने डिफरेंस Suspense Account में डाल दिया और फिर ये सारी गलतियां उसको मिली। कौन कौन सी मिली आगे हम इनको ठीक करते हैं, एक एक को बढ़ते। पहली थी cash received from Mohit 4000 was posted to Mahesh rupees 1000। Mohit से कैश रिसीव हुआ 4000 का, एंट्री होनी चाहिए थी cash account debit to Mohit. Mohit 4000 के साथ क्रेडिट होना चाहिए था, पर हमने क्या कर दिया, महेश के अकाउंट को पोस्ट कर दिया 1000। एक तो महेश गलत क्रेडिट कर दिया, उसको हम डेबिट कर देंगे। मोहित क्रेडिट होना चाहिए था 4000 के साथ, cash account debit to Mohit, Mohit 4000 के साथ क्रेडिट होना चाहिए था, वो अब हम क्रेडिट कर देंगे। अब डबल एंट्री सिस्टम का नियम कहता है जितना डेबिट उतना क्रेडिट। अब जो डिफरेंस है डेबिट कम आ रहा है, ये कहाँ डाल देंगे, Suspense Account में। एंट्री क्या बन गई, Mahesh account debit suspense account debit to Mohit account. Second error rectification क्या करनी है हमने, सेकंड ट्रांजैक्शन देखो गलती क्या हुई है। Cheque of rupees 5800 received from Arnav in full settlement of his account 6000। Arnav से हमें चेक मिला अठवंजा सौ का, 6000 का उसका फुल सेटलमेंट कर दी। वाज डिसऑनर्ड, वो डिसऑनर्ड हो गया। No entry was pass in the books on dishonour of cheque. Cheque जब डिसऑनर हुआ उसकी एंट्री नहीं पाई तो एंट्री डाल देंगे भी, ध्यान से मेरी बात सुनो। जब चेक मिलता है ना फुल सेटलमेंट का, हमें चेक मिला तो एंट्री होगी bank account debit discount account debit to Arnav. अब जब डिसऑनर हो गया इसका मतलब चेक की पेमेंट नहीं मिली, तो सेम एंट्री रिवर्स हो जाती है। तो एंट्री क्या बन जाएगी, Arnav account debit to bank account to discount allowed account. जो हमने डेबिट किया था बैंक और डिस्काउंट, ये अब क्रेडिट कर देंगे क्योंकि डिसऑनर हो गई। अर्नव द्वारा बिजनेस का डेटर बन गया क्योंकि उससे पैसे लेने वाले बन गए, उसके चेक की पेमेंट नहीं मिली, हमें डिसऑनर हो गया चेक। क्लियर, डिसऑनर की एंट्री नहीं लिखी थी हमने, वो लिख दी। Next one, rupees 800 received from Khanna whose account had previously been written off as bad was credited to his account. ध्यान से, खन्ना से हमें 800 रुपए मिले।
उसको हमने बैड डेट्स कर दिया था। जब खन्ना को बैड डेट्स कर दिया था, बैड डेट्स हमारा नुकसान हो चुका था, उससे पैसे मिल गए, मरे हुए पैसे मिल रहे हैं, तो बैड डेट्स रिकवर्ड अकाउंट होता है, बिजनेस का फायदा होता है। Cash account debit to bad debts recovered होना चाहिए था। हमने क्या कर दिया, गलती से क्रेडिट टू हिज अकाउंट, उसके अकाउंट को क्रेडिट कर दिया खन्ना के। तो गलती क्या ठीक होगी, खन्ना का अकाउंट डेबिट कर दो, खन्ना अकाउंट डेबिट, और बैड डेट्स रिकवर्ड जो क्रेडिट होना चाहिए था वो क्रेडिट कर देंगे to bad debts recovered account. मैं इतना सोच रहा हूं कि आपको बैड डेट्स के रिगार्डिंग जर्नल में आप ऐसी एंट्रीज कर चुके होंगे। आगे credit sale to Manav rupees five thousand was recorded through the purchase book as two thousand. हमने मानव को सेल की फाइव थाउजेंड की, क्रेडिट सेल की। एंट्री क्या होनी चाहिए थी भी, ध्यान से सोचो। सेल किया Manav account debit to sales, recorded through purchase book, purchase book में रिकॉर्ड कर दी, और वो भी टू थाउजेंड की, परचेज अकाउंट डेबिट कर दिया इसका मतलब। और जब परचेज अकाउंट डेबिट हुआ तो मानव का अकाउंट टू थाउजेंड के साथ क्रेडिट हो गया। अब ध्यान से सोचो, मानव का अकाउंट फाइव थाउजेंड के साथ डेबिट होना चाहिए था, हमने टू थाउजेंड के साथ क्रेडिट कर दिया, इसका मतलब हमें सेवन थाउजेंड के साथ डेबिट करना पड़ेगा। मानव अकाउंट डेबिट सेवन थाउजेंड, सेवन थाउजेंड क्यों? एक तो परचेज बुक में उसको गलत क्रेडिट किया टू थाउजेंड के साथ, एक वो एंट्री के अकॉर्डिंगली फाइव थाउजेंड के साथ डेबिट करना था तो सेवन थाउजेंड के साथ डेबिट होगा। परचेज जो गलत डेबिट किया उसको क्रेडिट करना पड़ेगा टू थाउजेंड के साथ। सेल क्रेडिट करना चाहिए था क्योंकि सेल की है टू फाइव थाउजेंड के साथ उसको क्रेडिट कर देंगे। रेक्टिफिकेशन क्या होगी, Manav account debit to purchase account to sales account. Clear? Next one, purchase book undercast by rupees one thousand. Purchase book undercast mean उसका टोटल कम दिखा दिया तो ज्यादा दिखा दो। परचेज अकाउंट डेबिट, डेबिट कर दिया वन थाउजेंड। अब क्रेडिट किसको करें भी, कोई कोई गलती नहीं है तो वो सस्पेंस को चली जाएगी to suspense account. Clear? Next one, repair on machinery sixteen hundred wrongly debited to machinery account. Machinery की रिपेयर की भी, repair account debit to cash होना चाहिए था, क्या कर दिया, मशीनरी अकाउंट में डाल दिया और सिक्सटीन हंड्रेड लिखा, वन थाउजेंड लिख दिया। एक तो मशीनरी अकाउंट को हम क्रेडिट करेंगे वन थाउजेंड के साथ, वो नहीं करना चाहिए था। रिपेयर अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, उसको डेबिट कर देंगे सिक्सटीन हंड्रेड के साथ। अब दोनों तरफ अमाउंट सेम होना चाहिए, पर ये सिक्स हंड्रेड का डिफरेंस है, जो सिक्स हंड्रेड का डिफरेंस है वो सस्पेंस को चला जाएगा to suspense account. Next one, goods return to Nathu rupees three thousand were taken into stock, no entry was recorded in the books. Nathu ने गुड्स वापस की हमें थ्री थाउजेंड की भी सेल्स रिटर्न हो गया, रिकॉर्ड नहीं की एंट्री तो रिकॉर्ड कर देंगे sales return account debit to Nathu account three thousand, three thousand. इसमें सस्पेंस नहीं आएगा क्योंकि एंट्री नहीं की थी, अब हम एंट्री कर देंगे।
तो स्टूडेंट्स जो हमने अब इस ट्रांजैक्शन की हमने उसमें ये तीन ट्रांजैक्शन ऐसी थी जहां हमने Suspense account यूज किया है, फर्स्ट, फिफ्थ और सिक्स्थ में। अब इसकी पोस्टिंग करनी हमने Suspense account में, Suspense account बनाया। सस्पेंस आपको पता था एक्सेस क्रेडिट लिखा था क्वेश्चन के शुरू में, तो हमने डेबिट साइड में सोलह हजार लिखा था Suspense account को, वो डिफरेंस यहां पर आ जाएगा, to difference as per trial balance sixteen thousand debit balance है, क्योंकि एक्सेस क्रेडिट था trial balance में, तो डेबिट बैलेंस Suspense account का हो गया। अब इसकी पोस्टिंग करें, पहली एंट्री है Mahesh account debit suspense account debit to Mohit. Suspense account debit है तो Suspense account की डेबिट साइड में टू मोहित आ गया, क्लियर। पर अमाउंट आएगा सस्पेंस वाला, ध्यान रखना, ये फोर थाउजेंड नहीं लिख देना, जो सस्पेंस को इफेक्ट कर रहा है वो थ्री थाउजेंड है, टू मोहित थ्री थाउजेंड। वन थाउजेंड तो महेश के अकाउंट से रिलेटेड है, मोहित से जो जुड़ा हुआ है four thousand. Next one second fifth है एंट्री थी जहां सस्पेंस यूज किया था, उस उसकी पोस्टिंग करेंगे हम सिर्फ, मैंने इसलिए आपकी सुविधा के लिए वो एंट्रीज दोबारा लिख दी यहाँ पे। Purchases account debit to suspense, suspense credit हुआ है तो सस्पेंस की क्रेडिट साइड पे बाय परचेजेस वन थाउजेंड। सिक्स एंट्री में था Suspense account क्रेडिट सिक्स हंड्रेड और डेबिट क्या है रिपेयर, सस्पेंस क्रेडिट है तो क्रेडिट साइड में बाय रिपेयर आ गया सिक्स हंड्रेड। अब ध्यान से देखो इसका बैलेंस जीरो आना चाहिए, ऐसा लगता है, ऐसा पर जरूरी नहीं है स्टूडेंट्स। यहां ध्यान से देखो उन्नीस हजार टोटल डेबिट साइड का, क्रेडिट साइड में सिर्फ सिक्सटीन हंड्रेड है तो बैलेंस कितना बच गया सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड, वो हमने लिख दिया by balance carry down nineteen thousand, दोनों साइड का टोटल मिला दिया। That is suspense account. आपको एक बात बता दूं, Suspense account का बैलेंस हमेशा जीरो है ऐसा जरूरी नहीं, अगर बैलेंस बचता है तो नेक्स्ट ईयर में ट्रांसफर होता रहता है, कैरी फॉरवर्ड करते रहते हैं जब तक सारी गलतियां नहीं मिलती रहती। ज-, अगर सारी गलतियां मिल जाएं तो Suspense account जीरो हो जाता है। मान लो हमें अगले साल शुरू होते ही एक गलती और मिल गई, जैसे ये है sales book was overcast by rupees seventeen thousand four hundred, sale book overcast होगी, ज्यादा दिखा दी, सेल अकाउंट ज्यादा दिखा दिया, क्रेडिट होता है सेल अकाउंट, तो अब हम डेबिट कर देंगे, उसको कम कर देंगे, sales account debit to suspense account. अगर हम इस एंट्री की भी पोस्टिंग कर दें Suspense account में तो होगा, ये था हमारा Suspense account जो हमने पहले बनाया था, बाय बैलेंस लिख दिया था। लेकिन अगर हम इस एंट्री की पोस्टिंग करेंगे sale account debit to suspense seventeen thousand four hundred, तो Suspense account कैसा दिखेगा ये देखो, बाय से सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। अब दोनों तरफ का टोटल नाइनटीन थाउजेंड, नाइनटी थाउजेंड आ गया और Suspense account में कोई बैलेंस नहीं बचा। ऐसा भी होता है, समझ आया? I think the whole concept is quite clear students. लंबा कॉन्सेप्ट लगा, लेकिन ध्यान से सोचो, हमने हर तरह की रेक्टिफिकेशन एक ही वीडियोस में कर दी।
तो आई थिंक द कॉन्सेप्ट के बारे में सारा कुछ क्लियर होगा, हो गया होगा आपको। अगर नहीं कुछ क्लियर, नीचे कमेंट बॉक्स में जाएं, वहां पर लिखें, I will try to answer you. इस चैनल पर economics और कॉमर्स से रिलेटेड बहुत से सब्जेक्ट्स की वीडियोस हैं, मोटिवेशनल कॉन्सेप्ट से रिलेटेड वीडियोस भी हैं, उनको भी देखिए। आने वाली वीडियोस का इंतजार कीजिए। Till then thank you.